करनाल में करोना का कहर थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है करनाल में दो करोना के और पॉजिटिव मरीज आए हैं दोनों की ट्रैवल हिस्ट्री नांदेड साहिब की है करोना का कहर दिल्ली से लेकर हरियाना कहीं भी थमने का नाम नहीं ले रहा है करनाल में भी करोना की मरीजों की संख्या में लगाता रिजापा हो रहा है करनाल में दो और करोना के पॉजिटिव मरीज आए हैं दोनों की ट्रैवल हिस्ट्री नांदेड साहिब की है इन दो मेंसे एक मरीज करणाल के रामनगर इलाखी का रहने वाला है जबकि दूसरा मरीज करणाल की पखाना गाउं का रहने वाला है जिन में सबकी ट्रावल हिस्ट्री नांदेड साहिब की है पुलिस नहीं रामनगर और पखाना गाओं के उन इलाकों को कंटेंटमेंट जोन खूशित कर दिया आज हमारे जिले में दो नए कोरोना के पॉजिटिव केसिस आए हैं ये दोनों लोग वो हैं जो नांदेर सहिब गए थे और 30 अप्रेल को करणाल में वापस लोटे इनके शुरुवाती दो टेस्ट नेगिटिव आये थे कलीद का दुबारा से सेंपल लिया गया था और आज की रिपोर्ट में दोनों पॉजिटिव आये हैं वहीं एतियात के तौर पर मरीजों के परिवार वालों को ये भी सेंपल लिये जा रही बहराल कोरोना से इस सुजोंग में प्रिशासल लोगों से लगादार खर में बने रहने की अपील कर रहा है और यहीं है तोनों केस पॉजिटिव इन की फर्स्ट रिपोर्ट में खेल से नेगिटिव आई थी जैसे जैसे करोना का कहर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है वैसे वैसे लोगों को और भी सावधानिया बरतने की जरूरत है ताकि करोना का संकरमन ज्यादा ना फेले उन्याद का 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 लगानिया बरतने की जरूरतहा चार बढ़ता है